हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, मुझे बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि हमने अपना खुद का एक मोबाइल बाय किया है जिसका नाम है Redmi Note 5 Pro। और इस मोबाइल को जो हमने बाय किया है ये Blogging के Earning से बाय किया है। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे हाथ में ये बॉक्स है और आज के इस वीडियो में हम इसका Unboxing करने वाले हैं। और साथ ही साथ दोस्तों ये एक मोटिवेशनल वीडियो भी होने वाला है, क्योंकि दोस्तों अगर आप Blogging सही तरीके से करते हैं तो यहाँ पे 100% आप अर्निंग करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं भी एक blogger हूं और अपने साइट के ऊपर हमेशा अपडेट रहता हूं, लेकिन दोस्तों कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से अपने साइट के ऊपर अभी हम आर्टिकल पब्लिश नहीं कर पा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि Blogging एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे दोस्तों अगर आपका blog चल जाता है, उसके ऊपर मान लीजिए हफ्ता में भी आप आर्टिकल लिखते हैं तो आपकी अर्निंग स्टार्ट होती है। और इस महीने के अर्निंग से हमने अपना खुद का मोबाइल यहाँ पे बाय किया है, जो कि दोस्तों Redmi Note 5 Pro है। और इससे पहले भी हमने इस मोबाइल को बाय किया था, लेकिन उसमें जो रैम था वो 4 GB था, इसीलिए दोस्तों हमने फिर से इस मोबाइल को बाय किया है और इसका रैम जो है 6 GB RAM है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। और इस मोबाइल को हमने बाय किया है अमेजॉन से और इसका जो मुझे प्राइस पड़ा है ये 13,300 रुपया में मुझे मिल गया। तो चलिए फटाफट कर लेते हैं इसका Unboxing, ताकि दोस्तों आप बेहतर तरीके से देख सकें। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं हमारे हाथ में ये बॉक्स है। चलिए हम लोग फटाफट इसका Unboxing करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर कौन कौन सा चीज़ मुझे मिलता है। ठीक है, तो फटाफट हम यहाँ पे इसे अनबॉक्स करते हैं। ऐसे तो पहले से यहाँ पे बॉक्स को अनबॉक्स किया गया है, लेकिन मोबाइल नहीं निकाला गया था। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं हमारा मोबाइल हो चुका है ओपन और इसका स्क्रीन जो है काफ़ी स्मूथ यहाँ पे वर्क कर रहा है। अब साथ ही साथ दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कैमरे के बारे में। तो कैमरा भी काफ़ी अच्छा कैमरा है और इससे पहले भी दोस्तों हम Redmi Note 5 Pro ही यूज़ कर रहे थे, लेकिन दोस्तों ये मोबाइल मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए हमने फिर से इसे बाय किया। इसमें दोस्तों अलग यही है कि 2 GB RAM मुझे यहाँ पे एक्स्ट्रा मिल रहा है। ठीक है, इससे पहले जो हमने लिया था तो 4 GB RAM के साथ लिया था। अब साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे बात कर लें कैमरा के बारे में, तो कैमरा क्वालिटी इस मोबाइल का काफ़ी हद तक अच्छा है। और मैं आपको बता दूं कि फ्रंट में आपको यहाँ पे 20 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है और बैक में 2 कैमरा दिया गया है जो कि दोस्तों 12 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल के साथ है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आप फिंगरप्रिंट को भी यूज़ कर सकते हैं, यानी अपने उंगली से आप लोग लॉक लगा सकते हैं, खोल सकते हैं, जैसा कि फ्रेंड अभी सारे मोबाइल में आपको देखने को मिलता है। अब साथ ही साथ दोस्तों हम यहाँ पे बात करें रैम के बारे में, तो रैम भी यहाँ पे 6 GB मिलता है। और इंटरनल स्टोरेज के बारे में हम बात करें तो यहाँ पे 64 GB आपको दिया जाता है। अब यहाँ पे बात रही दोस्तों कि हमने इसी मोबाइल को क्यों बाय किया है, क्योंकि दोस्तों इसका जो चार्जिंग जो है, यानी मोबाइल जब हम चार्ज करते हैं तो इसका जो चार्जिंग है काफ़ी हद तक बेहतर है। कहने का मतलब है कि 4000 mAh का इसमें बैटरी दिया गया है, लेकिन दोस्तों इसकी जो चार्जिंग कैपेसिटी है बहुत अधिक है और ये क्विकली चार्ज होता है। अगर मान लीजिए आप आधा घंटा के लिए भी लगाते हैं तो कम से कम आपको 50, 60, 70% मोबाइल चार्ज हो जाता है। अगर आप कहीं जा रहे हैं थोड़ा देर के लिए लगाते हैं तो आपका कम से कम 4-5 घंटा काम चल जाता है। इसीलिए दोस्तों ये मोबाइल हमने फिर से बाय किया क्योंकि मुझे अच्छा लगा। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये Blogging की Earning से है, इसीलिए दोस्तों हमने सोचा कि एक Unboxing वीडियो भी आप लोगों के लिए ला दूं। तो ये हो गया मोबाइल का बात। अब चलते हैं दोस्तों डब्बा के अंदर और मुझे क्या क्या मिलता है। जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक यहाँ पे आपको बैक कवर दिया गया है जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया गया है मैनुअल बुक जो कि किसी भी काम का रहता नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कनेक्टर मोबाइल चार्ज करने के लिए, और यहाँ पे है दोस्तों एक केबल, ठीक है, आप देख सकते हैं ये केबल है। ये केबल को यूज़ करके आप अपना मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ नहीं दिया गया है और एक छोटा सा इसके अंदर पिन देखने को मिलता है, क्योंकि दोस्तों रेडमी में आपको हेडफोन नहीं दिया जाता है। मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोगों की कन्फ्यूज़न है कि भाई रेडमी में भी हेडफोन आता है, एयरफोन आता है, लेकिन एयरफोन वगैरह नहीं आता है। तो बस यही था छोटा सा Unboxing जो कि दोस्तों हमने आपको बता दिया। और साथ ही साथ दोस्तों मोबाइल के ऊपर ये लगा हुआ था जो कि कंपनी का ब्रांडिंग है, हमने इसे यहाँ से हटा दिया है। आपको अपना टेम्पर ग्लास लगाना होगा। अब चलिए थोड़ा सा हम लोग साथ ही साथ कवर भी यहाँ पे लगा लेते हैं, जो कि दोस्तों फ्री में मिलता है कंपनी के साथ। और इसकी लास्टिंग जो है बहुत होती है। कहने का मतलब लास्टिंग के बारे में हम बात करें तो बहुत टिकाऊ होता है, ठीक है। अब बात रही दोस्तों कि हमारे पास जो पहले वाला रेडमी था ये है, और अभी जो हमने बाय किया है ये है, यानी पहले वाला ब्लैक था, अभी वाला गोल्ड है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका दाम मुझे पड़ा 13,300। तो बस यही था Unboxing आज के इस वीडियो में, बस इतना ही।
तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.